अगर आप पैंतालीस हज़ार रुपये के रेंज में अपने घर के लिए एक ऐसा एसी ढूंढ हो जिसके अंदर में आपको फुली फीचर लोडेड हो, बिल्ड क्वालिटी अच्छा हो, डिज़ाइन अच्छा हो, हेवी ड्यूटी के साथ है, बिजली कम कंज्यूम करे एंड साथ में बेस्ट वैल्यू फॉर मनी हो, ये छह चीज़ें इकट्ठे अगर आपको सिंगल एसी में चाहिए तो आज का वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा यूजफुल होने वाला है। मैंने रिसेंटली अपने घर में एक नया एसी इंस्टॉल किया हुआ है जो कि haier का 1.5 टन का एक Heavy duty AC है जिसके अंदर में हेक्सा इन्वर्टर लगा हुआ है एंड ये बिजली को काफ़ी कम कंज्यूम करता है compare to other brands. And साथ में गर्मी के सीज़न में अगर मौसम में बाहर में आउटडोर में 60 डिग्री का भी टेम्परेचर रहता है उसके बाद भी आपके कमरे को आराम से ठंडा करने की कैपेबिलिटी रखता है। तो बहुत सारे फीचर्स इसके अंदर मिलते हैं जिसके बारे में बहुत ज़्यादा डिटेल में बताने वाला हूँ। आपके कन्वीनियंस के लिए मैंने वीडियो को नीचे टाइम स्टैम्प में डिवाइड कर दिया, आप चाहो तो जंप करके भी देख सकते हो अगर आपको ऑलरेडी एसीज़ के बारे में पता है। अगर आपको ज़्यादा जानकारी नहीं है एसीज़ के बारे में तो मैं आपको हाईली रिकमेंड करूँगा कि आप वीडियो को पूरा शुरू से लेकर एंड तक देखो, आपको बहुत कुछ नया सीखने को मिलेगा। तो मेक श्योर कि चैनल पर नहीं आए हो सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को प्रेस कर लेना। Let's get started. Video को शुरू करने से पहले एक चीज मैं आपको बहुत अच्छे से क्लियर कर देना चाहता हूं कि इस एसी को मैंने खुद के पैसों से बाय किया हुआ है, किसी भी ब्रांड ने मुझे एक रुपया पे नहीं किया इस वीडियो को बनाने के लिए। तो जो भी ओपिनियंस रहेंगे वो तुम्हारे भाई के ऑनेस्ट एंड जेन्युइन रहेंगे, ताकि आप बेटर डिसाइड कर पाओ कि ये जो पर्टिकुलर एसी है वो आपके लाइफ में कितनी वैल्यू ऐड करेगा। अगर आपको ये वीडियो के एंड में पसंद आता है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका बेस्ट बाय लिंक मैंने डाल दिया, आप जाके वहाँ से खुद के लिए परचेज कर सकते हो। इससे आप हमारे काम को बिना एक रुपया खर्चा किए हुए इनडायरेक्टली सपोर्ट भी कर सकते हो, ताकि इस तरीके के वीडियोस आपको फ्यूचर में देखने को मिलती रहे। ये वाला जो एसी है इसको हमने आदित्य विजन से परचेज किया था, वहाँ पे इसका जो प्राइस था forty seven thousand five hundred rupees था, लेकिन हमने बार्गेन किया तो अपने को ये फोर्टी फाइव थाउजेंड रुपीज़ में मिल गया। ये 2024 का लेटेस्ट मॉडल है। अगर आप 2025 में इस वीडियो को देख रहे हो तो आपके लिए बहुत स्वीट डील रहेगा, आप इस पर्टिकुलर प्राइस के ऊपर में बार्गेन कर सकते हो। दो तीन हज़ार रुपये और आपको सस्ता मिलेगा। बीइंग एन इंजीनियर एक चीज़ मैं आपको अश्योरिटी देता हूँ कि जो इंटरनल कंपोनेंट्स रहते हैं उसमें ब्रांड ज़्यादा कुछ अपग्रेड नहीं करती हैं। एक चीज़ आप ध्यान रखो कि इंटरनल कंपोनेंट्स में जैसे जैसे पुराना होता है, जैसे जैसे नया टेक्नोलॉजी आता जाता है, कॉस्ट कटिंग काफ़ी की जाती है, जिसकी वजह से प्लास्टिक का क्वालिटी हो गया या फिर अंदर में जो कॉपर के पाइप्स रहते हैं उसके मटेरियल को धीरे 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 कम करके ऑप्टिमाइज़ करने की कोशिश की जाती है। तो आपके पास अगर 2022 से लेकर 2024 के बीच का अगर आप एसी बाई करते हो तो आपको काफ़ी अच्छे बिल्ड क्वालिटी वाले एसीज मिल जाएंगे। 5 स्टार एनर्जी रेटिंग के साथ रहेगा, कोई लफड़ा नहीं रहेगा, आप आराम से उसको 8-10 साल यूज़ कर सकते हो। तीन एसीज मेरे प्रायोरिटी लिस्ट में थे। सबसे पहला था एलजी, जिसका डिज़ाइन एंड जो फीचर्स है वो मुझे पर्सनली काफ़ी पसंद है, लेकिन उसका जो सर्विस है वो एवरेज है एंड वो काफ़ी ओवर प्राइस मुझे फील हुआ। सेकंड रैंक पे था वोल्टास का एसी, जो डिज़ाइन वाइज एलजी वाले से थोड़ा सा कम फील होता है, लेकिन उसका जो सर्विस है वो बाकी ब्रांड्स के कंपैरिजन में ऑल ओवर इंडिया में काफ़ी अच्छा है, जिसके वजह से सबसे ज़्यादा सेल आपको वोल्टास का एसी बिकता हुआ दिखेगा। एंड लास्ट प्रायोरिटी पे था haier का एसी, जिसको मैंने फाइनली चूज़ किया। ये फोर्टी फाइव थाउजेंड रुपीज़ में मुझे ऐसे चीज़ें ऑफर कर रहा था जो पचास से पचपन हज़ार रुपये में एल जी एंड वोल्टास जैसे बड़े ब्रांड्स ऑफर कर रहे थे। जहाँ तक बात है सर्विस का, तो एक साल में आपको दो सर्विसेज ब्रांड जो स्टैंडर्ड बाकी ब्रांड्स देते हैं वही वाला आपको मिल जाता है। साथ में वारंटी के बारे में बात करें तो पाँच साल का आपको कॉम्प्रिहेंसिव वारंटी मिल जाता है इंटरनल कंपोनेंट्स के ऊपर में। अगर उसमें कुछ आग लग जाता है या फिर आप उसको मिस हैंडलिंग के टाइम पे तोड़ देते हो तो वो वारंटी में कवर नहीं होता है। बाकी इंटरनली कुछ लफड़ा अगर होता है पाँच साल में तो थ्रू आउट आपको पूरा एसी के में कवरेज मिलता है एंड बारह साल का आपको कंप्रेसर का वारंटी मिलता है। आप कोई भी दूसरा ब्रांड उठा के देख लो, कोई भी इतने लंबे टाइम तक आपको नहीं देंगे। एक साल आपको ओवरऑल कॉम्प्रहेंसिव वारंटी मिलती है एंड आठ से दस साल आपको कंप्रेसर के ऊपर मिलता है। साथ में इसके अंदर में हेक्सा इन्वर्टर लगा हुआ है जो कि काफ़ी कम बिजली कंज्यूम करता है, 5 स्टार एनर्जी रेटिंग के साथ ही आता है। एंड इसका जो ओवरऑल कूलिंग कैपेसिटी है वो एल जी एंड वोल्टास वाले एसी के कंपेरिजन में मच बेटर है, बिकॉज मैंने जैसा कि आपको बताया कि ये ज़रूरत पड़ने पे 1.6 टन मतलब 110% तक ही अपने आप को पुश कर सकता है। अगर आपको ज़्यादा और एनर्जी की अगर रिक्वायरमेंट रही तो ये उस केस में शट डाउन नहीं होगा। ऑन द अदर हैंड्स बाकी के जो एसीज हैं ज़्यादा हैवी लोड कंडीशंस में थोड़ा सा इससे पीछे रह जाते हैं। प्लस जो प्राइस ये जो ऑफर कर रहा है, जितने प्राइस रेंज में मुझे ये मिला, मेरे लिए बहुत ही ज़्यादा स्वीट डील था। इस एसी के कुछ हाईलाइटिंग फीचर्स के बारे में बात करें तो 10 सेकंड Supersonic Cooling एक ऑप्शन आपको इसके अंदर मिलता है जो कि आपके रूम को 10 सेकंड में ठंडा कर देगा। एंड साथ में इसका जो एयर थ्रो है वो 20 मीटर तक का है। बाकी ब्रांड्स जो मैंने देखे हैं वोल्टास एंड एलजी का, उसके अंदर में 12 से 15 मीटर तक का ही एयर थ्रो था। तो एक चीज़ आप समझो कि जितना ज़्यादा पावरफुल आपके एसी में ब्लोअर लगा रहता है, आपके रूम का जो सर्कुलेशन रहेगा उतना फास्ट होगा एंड आपका जो रूम है उतना जल्दी तेज़ी से ठंडा कर पाएगा आपका एसी। तो उस मामले में ये एसी बाकी दोनों ब्रांड जो मैंने आपको शुरू में बताया था उनसे ज़्यादा बेटर परफॉर्म करता है। एंड एक चीज़ याद रखना, कम प्राइस में। इसके अलावा इसके अंदर में आपको फ्रॉस्ट सेल्फ क्लीनिंग का ऑप्शन मिल जाता है। अब कुछ महीने यूज़ करने के बाद, लेट सपोज एक महीना आपने यूज़ किया, उसके बाद उसमें डस्ट तो डेफिनेटली जम ही जाएगा उसके ऊपर में, तो फ्रॉस्ट क्लीनिंग अगर आप उसमें डाल देते हो तो इक्कीस मिनट ये लेता है। उसके अंदर में क्या करेगा, जो फिन्स रहते हैं उसके ऊपर में ये पूरा बर्फ जमा देता है, उसके बाद इसको ये पिघला देता है एंड जो भी डस्ट उसके ऊपर में एक्यूमुलेट रहता है वो बह के निकल जाता है ड्रेन पाइप के थ्रू। तो आपका जो एसी का वेंट रहता है वो प्रॉपर तरीके से क्लीन रहता है एंड जो कूलिंग सोल्यूशन रहेगा वो और बेटर तरीके से आपको ऑप्टिमम तरीके से काम करता रहेगा। तो आपको जहाँ पे चार महीने, तीन महीने, चार महीने आप सर्विसिंग कराते हो, वहाँ पे आप पाँच से छः महीने भी आपको सर्विसिंग कराओगे तो भी कोई दिक्कत नहीं रहेगा। तो आपको जो लॉन्ग रन में सर्विस कॉस्ट रहेगा वो भी आपको कम पे करना पड़ेगा। इसके अलावा इसके अंदर में आपको हेक्सा इन्वर्टर मिल जाता है जो कि आपको बिजली के बिल को रिड्यूस करने में हेल्प करेगा एंड साथ में आपका जो एसी का लाइफ है उसको भी काफ़ी इंप्रूव कर देता है। जो नॉन इन्वर्टर वाले एसीज रहते हैं वो काफ़ी सस्ते मिलते हैं इन वाले एसीज के कंपैरिजन में, लेकिन उसका नुकसान ये होता है कि लॉन्ग रन में वो बिजली का बिल काफ़ी ज़्यादा देंगे बिकॉज वो कंटिन्यूसली चलता रहता है। चौबीस डिग्री टेम्परेचर ऑपरेट होने पहुंचने के बाद भी वो आपको रूम को ठंडा करता रहेगा, जिसकी वजह से आपका बिजली का बिल काफ़ी बढ़ेगा। एंड गर्मी के सीजन में अगर आपने मेंटेनेंस पे थोड़ा सा भी लेट कर दिया तो वैसे कि इसमें आपने काफ़ी सारे ऐसे भी न्यूज़ देखे हुए कि जो कंप्रेसर वो ब्लास्ट कर जाता है, तो वैसा लफड़ा आपको इस टाइप के एसीज में बहुत रेयरली देखने को मिलेगा। इसके अलावा ये AC seven in one convertible है। इसके फ्लैप्स को आप तीन अलग अलग डायरेक्शंस में आप चेंज कर सकते हो एंड जो डायरेक्शन है एयर फ्लो का उसको आप चार अलग अलग डायरेक्शंस में आप चेंज कर सकते हो। एक चीज़ आप नोटिस करो कि जो मेरा एसी है मैंने रूम के उस साइड में लगाया है एंड मेरा जो बेड है वो रूम के इस साइड में है। तो अगर मुझे एसी का डायरेक्ट एयर फ्लो चाहिए तो वैसे केस में मैं उसके फ्लैप को एंड साथ में जो डायरेक्शन ऑफ एयर थ्रो है उसको भी इधर की तरफ शिफ्ट कर सकता हूँ। तो अपने कन्वीनियंस के हिसाब से मैं अपने अकॉर्डिंग जो भी मुझे रिक्वायरमेंट है उसके हिसाब से मैं इसको चेंज कर सकता हूँ। तो ये चीज़ें आपको काफ़ी फ्लेक्सिबिलिटी देती हैं कि किस तरीके से आप अपने एसी को यूज़ करना चाहते हो। इसके अलावा एंटी बैक्टीरियल आपको इसके अंदर में फिल्टर भी प्री माउंटेड मिल जाता है, जो कि लॉन्ग रन में जब आप इसको यूज़ करोगे तो एक टाइम आने के बाद आपको बैक्टीरियाज उसमें पनपने लगते हैं, तो ये उनको किल करता रहेगा ताकि आपको एक सेफ इन्वायरमेंट, आपके जो भी फैमिली मेंबर्स हैं, चाहे अगर घर में छोटे बच्चे हैं तो उनके लिए एक हेल्दी इन्वायरमेंट क्रिएट करने में हेल्प करेगा आपको। अब रिसेंटली आपने न्यूज़ में देखा होगा कि जो दिल्ली का टेम्परेचर है वो 53 डिग्री पहुंच गया था एंड ये जो टेम्परेचर है वो ग्लोबल वार्मिंग की वजह से धीरे धीरे बढ़ता ही जाएगा। इस पर्टिकुलर एसी को 60 डिग्री टेम्परेचर तक को ऑपरेट करने के लिए बनाया गया, मतलब भविष्य में जैसे जैसे ग्लोबल वार्मिंग फैलेगा 7-8 साल आराम से उसको लगेगा उस डिग्री तक टेम्परेचर पहुंचने में, 60 डिग्री, तब तक भी आपका एसी जो आपके घर को आराम से ठंडा करता रहेगा। तो इंडोर इन्वायरमेंट जो रहेगा वो आपके लिए बहुत ज़्यादा सेफ एंड साउंड रहेगा। अगर आपके घर में पहले से कोई और एसी होगा तो आपने एक चीज़ नोटिस किया होगा कि जब भी कोई टेक्नीशियन आपके घर की एसी को साफ सफाई करता है तो वो एक छोटा सा मदरबोर्ड जैसा कुछ निकालता है ताकि उसमें पानी ना जाए एंड आपका जो एसी रहे वो प्रॉपर तरीके से प्रिजर्व रहे, बिकॉज वो आपके एसी का दिमाग होता है। अगर उसमें पानी चला गया तो वो आपका पूरा एसी फूक जाएगा एंड वो काफ़ी महंगा आता है, आठ हज़ार दस हज़ार रुपये का वो एक इकलौता पर्टिकुलर जो चिप रहता है वही पड़ता है। तो वैसे केस में इसके अंदर में आपको हाइपर पीसीबी दिया गया जिसकी ड्यूरेबिलिटी बाकी ब्रांड्स के एसीज के कंपैरिजन में थोड़ी सी ज़्यादा बेटर है, तो आपको लॉन्ग रन में ड्यूरेबिलिटी आपको काफ़ी अच्छी निकल के आएगी। इसके अलावा इंटायर जो बॉडी है वो पूरा सुपर एंटी कोरोजन के हिसाब से डिज़ाइन किया गया है, मतलब आपका जो एसी है वो सालों साल चलेगा, आपको कहीं पे भी जंग वंग लगने का लफड़ा नहीं रहेगा। ये जो एसी है डेढ़ सौ स्क्वायर फीट वाले रूम को आराम से ठंडा कर देगा। मेरा रूम जो है वो एक सौ दस स्क्वायर फीट का है, स्टिल इसके अंदर में छह सौ वॉट की लाइट जलती रहती है, जिसकी वजह से इसके अंदर में काफ़ी ज़्यादा हीट जनरेट होता है एंड कोई भी मैं फ़ैन यूज़ नहीं करता हूँ जब मैं वीडियो शूट करता हूँ। तो उस केस में मुझे एक पावरफुल एसी की रिक्वायरमेंट थी ताकि वो ब्रेकडाउन भी ना हो एंड कंटिन्यूसली शूट के टाइम पे मुझे एसी को बंद करने का या फिर उसको ठंडा करने का कुछ लफड़ा ना है। हेवी ड्यूटी रहेगा तो आराम से चलता रहेगा एंड लॉन्ग ऑपरेशंस के लिए बेटर ऑप्शन निकल के आता है मेरे लिए। इसके अलावा आप में से जो लोग भी कंटेंट क्रिएटर है मेरी तरह, उनके लिए भी एक काफ़ी सॉलिड ऑप्शन निकल के आता है। आप पाँच मिनट एसी को चलाने के बाद उसमें एक ऑप्शन निकल के आता है जिसमें आप इसको साइलेंटली ऑपरेट कर सकते हो। उसमें आपका जो एयर ब्लो रहेगा वो काफ़ी कम हो जाता है, धीरे धीरे हवा आता रहेगा, आपका रूम का टेम्परेचर भी मेंटेन रहेगा, किसी भी तरीके का नॉइज़ नहीं आएगा, ताकि आपके माइक्रोफोन में एकदम क्रिस्टल क्लियर साउंड आता रहे, ताकि जो भी आपकी ऑडियंस रहे उनको आप हाई क्वालिटी ऑडियो डिलीवर कर पाओ। इसके अलावा बिजली बिल के बारे में बात करें तो ये टोटल चार फैक्टर्स पर डिपेंड करेगा एंड ये यूज़र टू यूज़र वैरी करेगा। अगर आप ग्राउंड फ्लोर पर रह रहे हो तो आपको धूप कम आएगा सूरज का, जिसकी वजह से आपके एसी पे लोड कम पड़ेगा। अगर आप टॉप फ्लोर पर रहते हो तो आपका डायरेक्टली छत पे सूरज का रोशनी पड़ेगा एंड आपका एसी कंटिन्यूसली चलेगा, जिसकी वजह से आपका बिजली का बिल काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाएगा। इसके अलावा आपके रूम का वॉल्यूम कितना है वो मैटर करता है। थर्ड मैटर करेगा कि कितने सारे लोग रह रहे हैं एंड फोर्थ पॉइंट कि आप किस पर्टिकुलर टेम्परेचर पे अपने एसी को चलाते हो। सबसे सॉलिड ऑप्शन आपके लिए यही निकलता है कि अगर आप टॉप फ्लोर पे नहीं रह रहे हो तो आपके लिए सबसे सूटेबल रहेगा कि आप 24 डिग्री से लेकर 27 डिग्री के बीच में रखो। मैं पर्सनली सोते टाइम 27 से 28 डिग्री के टेम्परेचर पर रखता हूँ, बहुत ही ज़्यादा कंफर्टेबल रहता है। 24 पे ठंडा लगने लगता है, आपको ब्लैंकेट का यूज़ करना पड़ेगा एंड साथ में आपका बिजली का बिल भी उठेगा।
तो सत्ताईस अट्ठाईस डिग्री टेम्परेचर रखो, बहुत ही स्वीट स्पॉट निकल के आता है वो। अब बिल्ड क्वालिटी एक ऐसी चीज़ है कि ब्रांड्स उसमें डिज़ाइन चेंजेस इतने सारे करके आपको बेवकूफ़ बना सकते हैं, लेकिन मैं आपको कुछ बेसिक चीज़ें बता देता हूँ जिसको अगर आप ध्यान में रखते हो तो आप एक अच्छे क्वालिटी का प्रोडक्ट खुद के लिए परचेज कर सकते हो। लेट सपोज कि आप फोर्टी फाइव थाउजेंड रुपीज़ में अपने घर के लिए एक एसी लेने गए हो तो आपको दो चीज़ों का ध्यान रखना है। सबसे पहली चीज़, उसके अंदर में कॉपर हंड्रेड परसेंट यूज़ हुआ है कि नहीं। तो इस वाले पर्टिकुलर मॉडल की बात करें तो इसमें हंड्रेड परसेंट ग्रूव्ड कॉपर यूज़ किया गया, जो कि आपके एसी के परफॉर्मेंस को एंड उसकी एफिशिएंसी को काफ़ी बेटर कर देता है बाकी ब्रांड्स के कंपैरिजन में। एंड साथ में उसका जो वेट है वो बाकी ब्रांड्स जो कंपटीशन में आप एसी देख रहे हो उनके कंपैरिजन में इसका जो इंडोर यूनिट है एंड आउटडोर यूनिट है उसका वजन कितना है। तो इस वाले पर्टिकुलर मॉडल का वेट है इंडोर वाले यूनिट का बारह के जी एंड जो आउटडोर यूनिट है उसका twenty nine point three K G total weight है। तो आप उसके हिसाब से अंदाज़ा लगा सकते हो कि कंपनी ने कॉस्ट कटिंग किया या फिर अच्छे क्वालिटी के प्रोडक्ट्स आपको निकाल के दिए इस पर्टिकुलर प्राइस रेंज में। तो ये वाला जो पर्टिकुलर एसी है काफ़ी सॉलिड बिल्ड क्वालिटी के साथ आया था। जब इंस्टॉल हो रहा था उस वक्त मैंने इसको खुद पर्सनली अपने हाथों से उठा के हेल्प किया था इसके इंस्टॉलेशन में, तो मुझे अंदाज़ा लग गया था कि ये काफ़ी ज़्यादा सॉलिड बिल्ड क्वालिटी के साथ आता है एंड haier ने कहीं पे भी बिल्ड क्वालिटी में कंजूसी नहीं किया है। इसके अलावा इस पर्टिकुलर एसी के अंदर में आपको बिल्ट इन स्टेबलाइजर भी मिल जाता है। तो अगर आपके घर में वायरिंग का जो काम है उसमें आपने चार या छः एम का केबल पास किया हुआ है ताकि फ्यूचर में आप अपने घर में एसी लगवा पाओ एंड वो एमसीबी के बोर्ड से कनेक्टेड है, तो वैसे कि इसमें आपको एडिशनली किसी भी स्टेबलाइजर पे खर्चा करने का जरूरत नहीं है। मैं अपने घर की बात करूँ तो मेरे घर पे जो वायरिंग है वो बीस साल पुराना है एंड इसका जो केबल है वो एसी को हैंडल करने के लिए डिज़ाइन नहीं किया गया था, तो इसके वजह से मुझे एडिशनली वायरिंग पे खर्चा करवाना पड़ा था। एंड इसका जो केबल है वो डायरेक्टली मैंने मीटर में ही कनेक्ट करवा दिया ताकि डायरेक्टली इसको करंट मिलता रहे। एंड एक पाँच हज़ार रुपये का मैंने हाई क्वालिटी का स्टेबलाइजर में भी इन्वेस्ट किया है। अब देखो बिल्ट इन स्टेबलाइजर तो आपको एसी के अंदर मिल जाता है, लेकिन अगर कुछ भी लफड़ा हुआ, वोल्टेज का कहीं फ्लक्चुएशन हुआ, तो आपका एसी डायरेक्टली फूकेगा एंड आपका उसके बाद आपको गर्मी में मरना पड़ेगा। अगर आपका चार पाँच हज़ार रुपये का स्टेबलाइजर में आप इन्वेस्ट कर लेते हो तो वो स्टेबलाइजर फूकेगा, अगर वो वारंटी में तो आप वारंटी क्लेम कर सकते हो। एंड एसी को डायरेक्टली आप कुछ दिन तक चला सकते हो, तब तक आपका इस, जो स्टेबलाइजर है उसको आप क्लेम करके बुला भी लोगे एंड आपका काम नहीं रुकेगा। ऑन the other hand अब ये चार पाँच हज़ार रुपये बचाने के चक्कर में कंजूसी कर लेते हो तो आपका एसी फूक सकता है एंड उसके बाद आपको उतने बड़े पर्टिकुलर प्रोडक्ट को लेके आपको सर्विस सेंटर के चक्कर मारने पड़ सकते हैं। टोटल कॉस्ट के बारे में बात करें तो पैंतालीस हज़ार का मुझे एसी पड़ा था, पाँच हज़ार का था स्टेबलाइजर, साढ़े तीन हज़ार रुपये का वायरिंग का काम हुआ था एंड डेढ़ हज़ार रुपये मुझे लगा था जो इंस्टॉलेशन का काम था, जिसमें मुझे वो स्टैंड मिला था आउटडोर यूनिट के लिए एंड ड्रेन पाइप का कॉस्ट एंड सौ और दो सौ रुपये हमने एडिशनल उसको बख्शीश के तौर पर दिया था जो भी बंदा आया था इंस्टॉल करने के लिए। तो ओवरऑल फिफ्टी फाइव थाउजेंड रुपीज़ में कंप्लीट सेटअप हो गया था। अगर आपके घर में मॉडर्न वायरिंग है तो डायरेक्टली आप एसी को लगा के कंटिन्यूसली यूज़ कर सकते हो, आपको डायरेक्टली सिर्फ पैंतालीस हज़ार रुपये में कंप्लीट सेटअप आपका रेडी हो जाएगा। बॉक्स के अंदर में आपको एक रिमोट कंट्रोल भी मिल जाता है, ओवरऑल काफ़ी सारे फंक्शनैलिटीज़ के साथ ही आता है एंड पीछे में आपको दो बैटरीज मिल जाती हैं पैनासोनिक की, ये आपको बाय डिफॉल्ट ही मिल जाएगा, लगा के आपको कहीं से खरीदना नहीं पड़ेगा।
यहाँ पे जो आप ग्रीन कलर के पांच बटन्स देख रहे हो बीच में, एंड यहाँ पे एक जो पावर बटन है ये रात में ग्लो करता है, बाकी जो बटन्स रहते हैं ये ग्लो नहीं करता है। एंड जो डिस्प्ले है इसमें कोई लाइट नहीं आता है। तो ब्रांड के लिए यही सजेशन रहेगा। मुझे बस एक ही कॉन लगा कि इसका जो डिस्प्ले है वो ग्लो नहीं करता। अगर वो ग्लो करने वाला दे देंगे रिमोट कंट्रोल तो और ज़्यादा बेटर वैल्यू ये ऑफर करेगा। रात में हैंडलिंग के टाइम पर थोड़ा सा इशू होता है, बाकी आप जैसे जैसे इसको यूज़ करते जाओगे आप धीरे धीरे आपको सारे बटन्स याद हो जाते हैं। आप सोए सोए बटन दबा लोगे तो आपको कुछ लफड़ा नहीं रहेगा। तो ये था इस पर्टिकुलर प्रोडक्ट के ऊपर में एक छोटा सा रिव्यू। आपको कुछ और जानकारी चाहिए तो एकदम बेझिझक आप मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो। चैनल पर नहीं आए सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को प्रेस कर लेना। बेस्ट बाय लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे सारे प्रोडक्ट्स के। तब तक के लिए अपना ख्याल रखो। बाय बाय एंड पीस।